अलो फ्रेंद्स वल्कम बाक तो चैनल तो के जीम यू बेसी नर्सिंग का आज इग्जामिनेशन था संडे 19 डिसेंबर इस वीडियो में डिसक्रस करने जा रहे हैं कि इग्जामिनेशन पेपर कैसा आया था कैसे मिल पाएगा इसमें सेलेक्शन अगर आपको सीट लेनी है यह पे और मेरिट के टॉफ क्या जानी चाहिए तो वीडियो स्ट करने से पहले हम जरूर कहेंगे हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हमाई वीडियो साथ बने दिए जैसे हमारा मोटिवेशन बना रहे है तो फर्स चीज आपको पता है यह पेपर तीन गंटे का था ठीक है 200 MCQ questions यहां आए थे negative marking नहीं तो अब हम सीधे आते हैं कि paper कैसा हुआ आज का जो हमाई पास reports आई है तो जैसे हमने पिछले वीडियो को आप देखिए हमने जैसा बताया था वैसे ही paper यहाँ पे थोड़ा सा कठिन आया है हमाई पास जो information आई है students से और बाकी sources से उससे यह ब paper almost level of the NEET examination आया था हमने पिछले वीडियो में बताया था कि आप इसको ABVMU उत्रखंट तरह बिलकुल मतलें KGMU का paper है यहाँ पे आपको seat qualified करना है qualify नहीं करना है paper tough आएगा ठीक है तो उसी तरीके से यहाँ पे paper tough आया था तो merit भी लो जाएगी paper आया था NEET के लेवल पे और actual सी बात है बाकि जो nursing aptitude वाला portion था और English और GK वाला portion था comparatively easy था तो जिन्होंने हमारे वीडियो nursing aptitudes को follow किये है most probably उनके अच्छे scores आने चाहिए सीदे अब चले आते हैं हम seat mattress की तरफ कि कितनी seats है और आपको कितने marks पे seat मिल सकती तो आपको बिलकुल clear है कि यहाँ पे general के लिए 44, OBC के लिए 30, SC के लिए 23 और ST के लिए 2 और EWS category के लिए 11 है तो यहाँ क्योंकि seats कम है इसलिए competition tight रहेगा मैंने पहले ही बताया था ठीक है अब कितने marks पे आपको seat बिल जानी चाहिए तो जो paper आया है उसकी accordingly मेरा मानना यह अगर आप 150 plus में हैं अगर आप 200 में 150 plus के उपर score कर रहे हैं आप almost safe zone में हैं आपको यहाँ पे seat मिल जाएगी मेरा जो personal analysis है अगर general category के candidate है जीकर general category बदलब 44 seats के लिए fight करता है उसके marks सुनिए का ध्यान से उसके marks अगर 155 के plus के उपर है 155 plus के उपर है तो वो almost seat लेके जाएगा उसके बाद मैं बात करूँगा EWS category क कि अगर उसमे 150 के उपर है तो उसको भी seat almost मिलने की chances है फिर अगर बात करें OBC और SC seats की तो OBC SC के लिए कहूँगा 140 plus है अगर आपकी 140 से 150 के बीच में अगर आप lie कर रहे हैं तो आपको seat almost confirm है ST के लिए में कहूँगा कि 135 plus ये मेरा range है अब इसमें plus 5 और minus 5 आप कर सकते हैं थोड़ा सा नीचे जा सकती है ज्यादा नीचे नी जाएगी ऊपर थोड़ा सा और जा सकती है अब इसमें ऐसे बच्चे भी होंगे जिनका 175 180 भी score हो रहा होगा या 170 हो लेकिन ऐसे बच्चे ब बात करें तो वो रेंज आ जाएगा 155 के ब्लाग वाला तो 150 प्लस जो है एक अच्छी रेंज है सीट अक्योर करने के लिए 155 प्लस पर मैं कहूंगा जैनरल को सीट विल ले की चांस माक्सिमम है 150 प्लस पर EWS OBC SC के लिए 140 प्लस और ST के लिए 135 प्लस पेपर लेकि लेवल की किया कीजिए Physics Chemistry Biology के हम थोड़ा टाफ बनाते हैं इसको ABWO और अत्राकरण से बिल्कुल कंपेर मत किया कीजिए वहाँ पेपर इजी आया था और आपको टाफ जब पढ़ेंगे तो इस टाफ पेपर भी आपको इजी लगए है इसलिए हम टाफ पढ़ाते हैं Easy Questions के चक्र में नहीं रहते तो Physics Chemistry Biology के हमारे वीडियो फॉलो किया कीजिए वो पेपर का पैटर अल्मोस था Nursing Attitude के जो वीडियो हमने बनाये थे वो बहुत हलफुल रहे हैं सुडेंट्स को जी के इंगलिश भी काफी जो है मिलता जुलता आया है तो हमारे चैनल के साथ बंदेरी हम इस चैन से लिए फाइट करना है 150 प्लस आपका सेफ जोन है हमारे चैनल साथ बने लिए तैयारिया हमारे साथ करते लिए बेस्ट आफ लग पर आले एक्जामनेशन संद थैंक यू वेरी मच